हेलो एन वेलकम मेरा नाम है आयाज और आज की इस वीडियो में आपको पताऊंगा कि मैं इस टाइम हूँ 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 यूस्टन में और आज बेसिकली मैं आया यहां पर ड्राइविंग जो टेस्ट है वो देने के लिए मैंने आपको मेरी प्रीवेस वीडियो में complete expenses औ उसके बार मैं बताया था कि लर्नर आप लोग कैसे ले सकते हैं और अगर आपने अभी तक मेरी वीडियो नहीं देखी तो आप जाकर देख सकते हैं मैं जाता हूँ कि अगर आप लोग यूएस से आते हैं और स्पेसिपिकली हूस्टन में आते हैं तो आप लोग ड्राइव वो basically driving test का आता है मैं यहाँ पर आया हूँ खान driving academy में यह आप मेरे पीछे गाड़ी देख सकते हैं और मैंने driving test पास कर लिया है और बहुत ही अच्छा review था और बहुत ही अच्छा experience राय है मेरा यहाँ पर बैक पर आप मेरे खान academy देख सकते हैं और बहुत ही friendly लोग हैं यहाँ पर और यह उनकी जो है driving car है इसमें driving test होता है और basically यहाँ पर आपने यह test देना है और यह test देने के बाद आपको वो एक seal envelope देंगे यह seal envelope जो है इसके charges मैंने और रेड़ी पे कर दी है seal envelope जो है वो मुझे मिल गया है और यह seal envelope जो है अब मैं DPS जो है वहाँ पर लेकर जाऊँगा DPS की appointment जो है वो भी मुझे इन लोगों ने online लेकर दे दी थी और यह appointment लेकर अब DPS जाऊँगा और वहाँ जाकर आपको दिखाऊँगा के license कैसे मिलेगा और वहाँ पर क्या requirements है DPS के office में तो चलते हैं DPS के office और आगे जाकर आपको दिखाता हूँ पाकी का process मैं आज चुका हूँ DPS के office और जो वहाँ अब देख सकते हैं driving license center लिखा है और यह इसके entrance है कि अ कि यह जो DPS का जो है office इस अंदर से और मैंने जो है DPS का license इदर से ले लिया है driving license और अब मैं बाहर जा रहा हूँ कि आपको अब लोग से शेयर करूंगत के DPS के office में जब मैंने license apply करने के लिए पक्का वाला license apply करने के लिए यहां पर आया तो उन्होंने मेरे से कुछ documents require कि first document जो था वो like जो envelope था result का जो driving test का था मुझे जो driving school से मिला था वो मैंने इनको provide के यहां पर उसके बाद इन्होंने अगर आप visit visa पर आते हैं तो आपका I-94 मांगेंगे अगर आप student visa पर हैं यहां पर study कर रहे हैं तो आपका I-20 मांगेंगे तो इस तरह जो भ और जो document proof address वाले वो नहीं मांगे लेकिन passport जूर मांगा है उन्होंने कि उन्होंने इस पर identity confirm करनी है कि लाइक नाम और डेट अवगार तोड़ार चीज और विजा करने के बाद डीपियस office से जो है टेक्सिस के वह में बाहर आ गया और finally जो है उन्होंने मुझे एक paper दिया और जिस paper के ऊपर driving license का number है और वो as a driving license ही है तिल जो original driving license है वो आएगा mail में और तब तक में और इस like जो paper driving license है hard copy इसके ऊपर चला सकता हो गाड़ी तो यह था simple सा process अगर आपको कोई भी डाउट हो और आप मुझे comment section पूछ सकते हैं हाँ एक शीज आपको जरूरी बता क्योंकि last time जब मैंने आया था DPS के office तो मैंने 33 dollars पे किया थे learner permit के लिए और यहां पर मैंने इन्होंने में 11 dollars charge किये जो के पक्के वाले driving license के लिए है वो driving license तब तक valid होगा जब तक आप US में legal allowed है आपको रहना आपका जो legal permit है वो valid है और इसी के साथ मिलते हैं एक next video में तब तक के लिए best of luck और good bye